अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में आपको ये समझाऊंगा कि FOMC की मीटिंग होती क्या है। अक्सर अगर अगर आप crypto में हो तो आपने सुना होगा कि FOMC की मीटिंग आ रही है, इस डेट को FOMC की मीटिंग आ रही है, लेकिन आपको एक्जैक्टली पता नहीं होता कि FOMC की मीटिंग होती क्या है और FOMC की जो मीटिंग होती है या FOMC की जो कमेटी है उसका काम क्या होता है। तो आज की इस वीडियो में कोशिश करूँगा कि आपको ये बात समझाऊँ। तो बेसिकली जो मीटिंग बेसिकली जो आ रही है उसकी जो डेट है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये बता दूँ कि ये डेट बन बन रही है 2nd February को, ठीक है। 2nd February को ये डेट बन रही है और पाकिस्तानी टाइम जो है ना आप देख सकते हो कि 12 बजे, ठीक है, पाकिस्तानी टाइम 12 बजे FOMC की मीटिंग आ रही है। और इसमें जो तीन इंपॉर्टेंट इवेंट हैं वो ये होगा कि एक तो F M F O M C की स्टेटमेंट होगी, एक फेडरल फंड रेट होगा, फिर उसकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी जिसमें इंटरेस्ट रेट के जो जो डिसाइड होंगे वो बताए जाएंगे, फंड रेट बताया जाएगा, ये सारी चीज़ें होंगी। अब चलते हैं FOMC की मीटिंग के हवाले से। पहले आपको ये बता दूं कि FOMC होता क्या है, ठीक है। तो बेसिकली सबसे पहले आपको बता दूं कि इसकी जो एब्रीविएशन है वो ये है, federal open market committee. Open markets जितनी भी होती हैं उनके हवाले से ये कमेटी बैठती है और अमेरिका में ये होती है और 8 टाइम्स इन अ ईयर, साल में तकरीबन ये 8 मरतबा FOMC की मीटिंग होती है। और ये इसका काम क्या होता है, ये काम इसका काम होता है डिसाइड मॉनेटरी पॉलिसी। तो अमेरिका की जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है उसको ये डिसाइड करती है और ओवरऑल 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 दुनिया की जो एक एक फाइनेंशियल डिसीजन लेने होते हैं दुनिया के हवाले से वो भी उसी उसके हवाले से ये होती है। अब जैसे एक, एक चीज़ मैं आपको समझा दूं कि पाकिस्तान में जिस तरह स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान होता है, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है not a single entity like State Bank of Pakistan. तो पाकिस्तान में state of State Bank of Pakistan होता है जो पाकिस्तान के जितने भी फाइनेंशियल डिसीजन होते हैं वो उसने लेने होते हैं, ठीक है। और बैंकों को जिस तरह की हदायत देनी होती है वो स्टेट बैंक का बैंक ऑफ पाकिस्तान का काम होता है। लेकिन जो FOMC है बेसिकली इसमें group of 12 federal banks, तो अमेरिका के 12 federal reserve बैंक्स होते हैं जो इस कमेटी में उस उनके हेड्स शामिल होते हैं। यानी आप यहाँ नीचे देख सकते हो 7 members and 5 reserve reserve bank president. तो 7 इसके मेंबर्स होते हैं जो समझ लो कि बोर्ड ऑफ गवर्नर्स होते हैं और 5 जो होते हैं रिजर्व federal reserve बैंक के प्रेसिडेंट होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये 12 मेंबर्स होते हैं जो इस कमेटी में शामिल होते हैं और इसको जो चेयर करता है यानी जो हेड करता है वो federal reserve bank of New York. तो जो उसका जो प्रेसिडेंट होता है federal bank reserve bank of New York का, वो इसको इसको हेड कर रहा होता है इस मीटिंग को। इसके अलावा एक और आपके साथ ये इमेज शेयर करूँ, 7 जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स होते हैं वो डिस्ट्रिक्ट से होते हैं, ठीक है, और बाकी जो 5 होते हैं प्रेसिडेंट वो रीजनल प्रेसिडेंट होते हैं, ठीक है। पूरे ओवरऑल अमेरिका के जो रीजनल प्रेसिडेंट होते हैं 5 वो इसमें शामिल किए जाते हैं। अब इस बात पे आते हैं कि FOMC करता क्या है, ठीक है, what does the FOMC do. तो बेसिकली मैं आपके सामने ये रीड कर देता हूँ ये statement. The FOMC holds 8 regularly scheduled meetings per year. At these meetings, the committee reviews economic and financial conditions, determines the appropriate stance of monetary policy, and assess, assess the risks to its long-term goals of price stability and sustainable economic growth. The Federal Reserve controls three tools of monetary policy: open market operations, the discount rate, and the reserve requirements. तो बेसिकली करेंसी की स्टेबिलिटी के लिए कर रहे होते हैं, ठीक है, और ओवरऑल अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए। फिर उसके अलावा ओपन मार्केट्स जितनी भी होती हैं, ठीक है, उनमें उनके जितने भी ऑपरेशन होते हैं, डिस्काउंट रेट हो गया, रिजर्व रिक्वायरमेंट्स, इसके अलावा जो इंटरेस्ट रेट ये डिसाइड करते हैं वो लोन के ऊपर, यानी अमेरिका में जो लोन दिया जाता है उसके ऊपर जो इंटरेस्ट रेट डिसाइड होता है वो, वो इस FOMC की मीटिंग में डिसाइड किया जाता है। इसके अलावा फंडिंग रेट जो होता है वो डिसाइड किया जाता है। तो FOMC की ओवरऑल इस तरह की जो है ना ओवरऑल अमेरिका की जो इकॉनमी है उसको उसकी स्टेबिलिटी के लिए बेसिकली ये लोग काम कर रहे होते हैं।
उम्मीद करता हूँ किसी किसी ना किसी हद तक आपको FOMC के बारे में एक बेसिक आइडिया दे दिया होगा। बाकी इसकी डिटेल्स में अगर आप जाना चाहते हो तो और भी बहुत सारे इसके इसकी चीज़ें हैं जिन FOMC के हवाले से आप जो अगर आप इकोनॉमिक्स का आपका बैकग्राउंड है तो आप आप उसमें फिर इंटरेस्ट ले सकते हैं और उन चीज़ों को देख सकते हैं। अच्छा, अब मैं जो FOMC की मीटिंग होने वाली है इसके हवाले से मैं आपको बता दूँ। देखें ओवरऑल अगर आप दुनिया में crypto के हवाले से न्यूज़ देखें ना, अमेरिका से जिस तरह की न्यूज़ आ रही है, तो बाइडन ने भी जो जो बेसिकली जो उसकी स्टेटमेंट है वो अगर आप देखें तो उसकी स्टेटमेंट ये है कि crypto की रेगुलेशंस के हवाले से उसने बात की है, ठीक है। तो एक तो ये होगी। उसके अलावा crypto में crypto की जो आप देखें अगर उसकी जो फंडामेंटल फंडामेंटल कोई ऐसी उसमें कोई डेवलपमेंट नहीं हुई, ठीक है, कोई ऐसी फंडामेंटली कोई ऐसी बुलिश न्यूज़ नहीं है जिसकी वजह से मार्केट इतनी ज़्यादा पंप होकर यहाँ तक आई है, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, वो ये है कि आपने जस्ट इस FOMC की मीटिंग के जो रिजल्ट्स आएंगे, यानी जो इंटरेस्ट रेट डिसाइड होंगे, जो एक्सपेक्टेड है वो 0.25% है, ठीक है। और जो अगर जो एक बैड नंबर्स आ सकते हैं वो है 0.50। अगर 0.50 आ जाते हैं तो मार्केट क्रैश होगी, ठीक है। अगर 0.25% आते हैं जो मिनिमम है, अगर ये आते हैं तो फिर मार्केट में एक आप बुलिश सिनेरियो देख सकते हो। मैं आपको एक बता, बात बता दूं कि अगर मार्केट में जो भी रिजल्ट्स हों, ठीक है, मैं आपको कुछ चीज़ें आइडिया बता देता हूँ, वो अपने माइंड में रखनी है, उसके हिसाब से आपने चलना है। FOMC के रिजल्ट्स मैटर नहीं करेंगे, ठीक है। और मे बी नेक्स्ट मंथ जो है ना, नेक्स्ट मंथ से यानी FOMC की मीटिंग के एक हफ्ते बाद या एटलीस्ट एटलीस्ट मैं कुछ आपको कुछ और चीज़ें बता देता हूँ जो FOMC की मीटिंग में होने के बाद जो चीज़ें आएंगी वो आप देख सकते हो। एक तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, ठीक है, अमेरिका का, ये आप ये डिक्लेयर होगा थर्ड फरवरी को, ठीक है। और उसके बाद और उसके बाद फोर्टीन फरवरी को सबसे मेजर जो इवेंट है ना, जो मार्केट का सिनेरियो बदल जाएगा, ठीक है, मेरे हिसाब से वो ये डेट्स हैं। और ये सिर्फ इनके जो नंबर्स आएंगे, सीपीआई डाटा जो आएगा ना सिर्फ मंथली बल्कि ईयरली। वैसे तो इससे पहले आपको सिर्फ ईयरली सीपीआई डाटा आपके पास रिसीव होता था, लेकिन अब आएगा मंथली भी और साथ ईयरली डाटा भी आएगा, और ये फोर्टीन फरवरी को आएगा। और इसके अलावा कोर सीपीआई मंथली, ठीक है। और ये दोनों तीनों चीज़ें जो है ना आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली हैं। और मैं ये समझता हूँ यूएस की जो स्टॉक मार्केट आप देखें ना वो किस तरह से परफॉर्म कर रही है, यूएस के टेक के जो बड़े स्टॉक्स हैं, ठीक है, वो आप अगर देख लें तो वो कोई इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे। और उसके अलावा ओवरऑल इतनी कंडीशन कोई इतनी पॉजिटिव नहीं है मेरे हिसाब से। और मार्केट जहां सिर्फ एक मंथ लगा है और लोग इतने ज़्यादा बुलिश हो गए, ठीक है, लोग पॉजिटिव हो गए, क्योंकि सेंटीमेंट्स बनाना इतना मुश्किल काम नहीं है। मार्केटिंग पे आप पैसा लगाओ, आप मुख्तलिफ कंपनीज जो होती हैं, न्यूज़ की जो कंपनीज होती हैं, वेबसाइट्स होती हैं, इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, उनको आप पैसा दो तो वो ईजिली आपके लिए मसला नहीं होता, आप बुलिश सेंटीमेंट ईजिली बना लेते हो। लेकिन क्या आप एक सेकंड सेकंड के लिए आप इमेजिन करें कि क्या ये जो बुलिश सेंटीमेंट बने हुए हैं, अभी Bitcoin तेईस पे है, क्या ये बीस पे आए या उन्नीस हज़ार आठ सौ पे आए, तो आप एकदम से नेगेटिव सेंटीमेंट्स बनना शुरू नहीं हो जाएंगे। तो अभी तक टेक्निकल एनालिसिस जितनी भी है ना, टेक्निकल एनालिसिस वो ये कहते हैं कि कोई भी टेक्निकल एनालिसिस ये कहते हैं कि ये जो बेसिकली मूवमेंट हुई है Bitcoin की प्राइस में, ये सस्टेन नहीं कर सकेगी, ठीक है, और ये एक रियल मूवमेंट नहीं है। और इसके अलावा crypto में जो बड़ी कंपनीज हैं, इथेरियम के हवाले से नेगेटिव न्यूज़ हैं, सोल के हवाले से नेगेटिव न्यूज़ हैं, और कार्डानो के हवाले से कार्डानो के जो नोड्स हैं वो 50% नोड्स ऑफलाइन ऑफलाइन हो गए थे। आपको रिसेंटली लास्ट वीक पता चला होगा कि कार्डानो के जो नोड्स थे Very first time in history वो मतलब फिफ्टी परसेंट ऑफलाइन हो गए थे। तो ये भी एक बहुत बड़ी न्यूज़ है। जैसे एल लूना क्रैश हुआ था, ठीक है, इस तरह से अगर कोई दूसरा दूसरा crypto का प्रोजेक्ट कोलैप्स होता है तो वो भी एक रीज़न बन सकता है कि आप दोबारा से मतलब बीस हज़ार डॉलर से नीचे चले जाएँ, ठीक है। और मैं तो ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि फरवरी के मंथ में आप ईजिली थर्टी तीस फरवरी तक मैं समझता हूँ कि Bitcoin आपको लाजमी लाजमी तीस पंद्रह सोलह हज़ार डॉलर, सॉरी सोलह हज़ार डॉलर, सोलह हज़ार पाँच सौ डॉलर, सत्रह हज़ार डॉलर तक की रेंज में आपको दोबारा नजर आएगा, ऐसा मेरा मानना है। ये मेरे एनालिसिस गलत भी हो सकते हैं, बट मैं इस पर अभी फ़िलहाल मैं मैं इन एनालिसिस को फॉलो करूँगा। तो बहुत सारे ऐसे रीजंस हैं जिनकी वजह से मार्केट जो है वो दोबारा से बेरिश मोमेंटम पकड़ सकती है, ठीक है। उसमें से अगर मैं आपको एक रीज़न और बताऊँ, एक रीज़न अगर मैं आपसे और शेयर कर दूँ तो वो ओवरऑल ये जो जेनेसिस वाला इशू हुआ हुआ है, ठीक है, जेनेसिस ने अपनी बैंक चैप्टर इलेवन फाइल कर दी है, उसके अलावा वो चैप्टर सेवन भी फाइल कर सकती है, ठीक है। यानी यानी कि चैप्टर सेवन का मतलब होता है कि मुकम्मल बैंक्रप्सी, इलेवन का मतलब होता है कि हम इसको किसी तरह से रीस्ट्रक्चर करके वापस आएंगे, इन चीज़ों सारी चीज़ें जो खराब हुई होती हैं उनको वो रीस्ट्रक्चर करके वापस आने का सोच रहे होते हैं। लेकिन चैप्टर सेवन का मतलब होता है कि मुकम्मल फुल वो डिक्लेयर कर देते हैं कि बस जो था वो खत्म हो गया, अब हम बैंकरप्ट मुकम्मल तौर पर बैंकरप्ट हो गए, ठीक है। तो जेनेसिस अगर चैप्टर सेवन फाइल कर देती है तो ये एक रीज़न बन सकता है कि मार्केट ईजिली जो तेईस पे या पच्चीस पे भी जाएगी वो आपको ईजिली बीस से नीचे नजर आना शुरू हो जाएगी, ठीक है, और फिर मार्केट का वही मोमेंटम बन जाएगा। मैं आपको ये सारी बातें इसलिए समझा रहा हूँ कि आप let's suppose के मार्केट छब्बीस पे जाए, ठीक है, वीक बना के पच्चीस छब्बीस तक जाती है और आप उस पोजीशन पे किसी भी ऐसे एक मतलब एक स्मॉल कैप अल्ट कॉइन में चले जाते हो और उसमें आप अपनी लाइफ सेविंग डाल देते हो, आप अपनी सारी हंड्रेड परसेंट पोर्टफोलियो डाल देते हो और आप समझते हो कि आप बुल रन स्टार्ट हो गया, अब मुझे इसका प्रॉफिट मिलेगा। तो ऐसा ना हो कि आप वो सारी अर्निंग्स डाल दो। और मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि आप जीएमटी में डाल दो और जीएमटी की प्राइस उस वक्त चल रही हो जनाब zero point six six five dollar, ठीक है, जीएमटी की, ठीक है, और आप डाल दो और मार्केट उस वक्त क्रैश होना स्टार्ट हो और आपकी क्रैश होते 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 जीएमटी जो है वापस जो है ना तीस सेंट के पास आ जाए, तो आपने अगर उसमें फॉर एग्जांपल हज़ार डॉलर डाले तो बाकी पीछे पाँच सौ डॉलर रह जाएंगे आपके पास। और इवन अगर आप वहाँ पे जो फ्यूचर ट्रेड लोग कर रहे होंगे उनको भी बहुत ज़्यादा लोग लिक्विडेट होंगे, बहुत बड़ी बड़ी लिक्विडेशन होंगी इन फ्यूचर और बहुत सारे लोगों को लॉस हो सकता है, ठीक है। तो रिटेलर के लिए ना बहुत ज़्यादा एक एक सिनेरियो बनाया जा रहा है, एक जो है ना एक फ्रेम बनाया जा रहा है और उस उस फ्रेम को सारे लोग फॉलो फॉलो कर रहे हैं और एट the end जो है ना बहुत सारे लोग लिक्विडेट होंगे इसमें। तो मैं आपसे बस इतना कहूँगा कि आप केयरफुल होकर ट्रेड करें, खासकर आप, आपके आने वाली ये जो फरवरी के फर्स्ट टू वीक्स होंगे ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और क्रूशियल होंगे। और इवन जो ये नेक्स्ट टू थ्री डेज़ हैं, एक तो मंथली क्लोजिंग होने वाली है Bitcoin की जो मंथली क्लोजिंग होगी एक वो इंपॉर्टेंट है, उसके अलावा FOMC की मीटिंग इंपॉर्टेंट है, फिर थर्ड फरवरी को अनएम्प्लॉयमेंट रेट आपने देखना होगा, और उसके अलावा फोर्टीन फरवरी को जो अ, अपना कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स सीपीआई डाटा जो है वो आपके लिए होगा। तो ये सारी चीज़ें ईयरली भी और मंथली भी सीपीआई डाटा आएगा फोर्टीन फरवरी को, तो ये सारी चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होंगी, इनको इन पर आपने नजर रखनी है। अगर आपको signal Free Signal Group में ऐड होना है जिस पे आपको हंड्रेड परसेंट सेफ सिग्नल चाहिए तो आप लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। बाकी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो काइंडली वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आपको इन्फॉर्मेटिव और एजुकेशनल कंटेंट मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।